नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल फ्रेंड्स। आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा खास है क्योंकि ये जो वीडियो है एक डिमांडेबल वीडियो है। हमसे एक सब्सक्राइबर ने रिक्वेस्ट की थी कि सर एक रिसेप्शन मैनेजमेंट के ऊपर वीडियो बनाइए कि रिसेप्शन पे हम ड्यूटीज़ कैसे करें और कौन से स्किल हैं जो हमारे पास एज ए रिसेप्शनिस्ट मेल है या फीमेल है होनी चाहिए। एक रिसेप्शनिस्ट का जो जॉब होता है बहुत ही चैलेंजिंग जॉब होता है, क्योंकि रिसेप्शन का जो जॉब है किसी भी कंपनी का फर्स्ट फेस है। कोई भी व्यक्ति जब किसी कंपनी में इंटर करेगा वो तो सबसे पहले रिसेप्शन पर विजिट करता है। इसलिए आप रिसेप्शन पर देखेंगे तो वहां पर स्मार्ट लोगों को रखा जाता है जो हर तरह की कम्युनिकेशन में बढ़िया हो, जिनका कम्युनिकेशन स्किल काफ़ी अच्छा हो, ताकि वो गेस्ट को अच्छे से हैंडल करने पाए। तो उसके लिए आपको सबसे पहली चीज़ चाहिए, वो आपको चाहिए mood changing skill. Mood changing skill क्या होता है? देखिए, एक व्यक्ति ना दो तरह की लाइफ जीता है, एक पर्सनल लाइफ होती है, एक प्रोफेशनल लाइफ होती है। अब पर्सनल लाइफ की वजह से प्रोफेशनल लाइफ में फ़र्क नहीं होना चाहिए और प्रोफेशनल लाइफ की वजह से पर्सनल लाइफ में कोई फ़र्क नहीं आना चाहिए। तो क्या होता है, यहाँ पे मान लीजिए आपके घर वालों की किसी बात से आपका मूड डिस्टर्ब है, तो उस बात का कोई इफेक्ट आपके प्रोफेशनल लाइफ में नहीं पड़ना चाहिए। और अगर आपके प्रोफेशनल लाइफ में कुछ डिस्टर्बेंस आ गया है, कुछ ऐसी बात हो गई, अप्रिय घटना हो गई जिसकी वजह से आपका मूड खराब है, तो उसकी वजह से आपका पर्सनल लाइफ डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। तो इसको बैलेंस जो कर पाएगा ना, उसी को बोलते हैं मूड चेंजिंग स्किल। और सबसे बेस्ट चीज़ जो है इसको मैनेज करने की, आप लोगों को माफ़ कर दीजिए। अब ये अब ये जो चीज़ें होती हैं, डिस्टर्ब होता है माइंड, वो क्यों होता है? अधिकतर देखेंगे तो लोगों के बुरे व्यवहार की वजह से ही होता है। अब मान लीजिए आप सवेरे आप उठे, आपके घर में आपके पति या फिर आपकी पत्नी से या आपके बच्चों से कुछ ऐसी बात हो गई, अनबन हो गई, तो वहां से आपका मूड खराब हो गया। दूसरा, आप ट्रैवल करने गए, ट्रेन में धक्का मुक्की की वजह से, और वो जो हिस्सा है ट्रेन का अक्सर होता ही है, किसी की आपके साथ झगड़े या झंझट हो गया, किसी के साथ मारपीट से कुछ घटना हो गई, तो वहां से आपका मूड बिगड़ जाता है। आप गए, आपके मतलब लेट चले गए, आपके बॉस ने आपको डांट दिया, तो आपका फिर वहां से मूड खराब हो गया। तो ये सारी चीज़ें हैं जहां पर लोग आपका मूड खराब करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, लेकिन आपको उनको माफ़ कर देना है। माफ़ करने से ही आपका मूड अच्छा हो पाएगा, क्योंकि अगर आप उनको माफ़ नहीं कर पा रहे या फिर माफ़ नहीं कर पाएंगे तो फिर क्या होगा, वो मतलब आपका माइंड लगातार सोचता रहेगा इसको कैसे मतलब डिस्ट्रॉय करूँ, कैसे बदला लूँ। तो ये चीज़ें आपके माइंड में होती रहेंगी, जिससे आपका ना प्रोफेशनल लाइफ अच्छा हो पाएगा ना पर्सनल लाइफ अच्छा हो पाएगा। तो सबसे बढ़िया है कि अपनी लाइफ को, पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को बैलेंस करने के लिए लोगों को आप ज़रा माफ़ करना सीखें। होता है ट्रेन में धक्का मुक्की किसको नहीं लग जाती है, हो जाता है। ये तो ट्रेन का हिस्सा, अब जब पूरा डिब्बा ही भरा हुआ है तो अब वो जानबूझ के पीछे वाला धक्का नहीं मार रहा है आपको, आप समझ लीजिए इस बात को, धक्का आ गया है, अगर जानबूझ के ही मार दिया तो भी ठीक है भाई, थोड़ा डांट दिया, वो बात वहीं पर आप खत्म कर दीजिए। उसको मूड में लेकर आप, आप ऑफिस मत जाइए, अपने वर्क स्पेस पर मत जाइए, तो फिर वो अगर आप जाएंगे तो फिर आपका काम भी बिगड़ना शुरू हो जाएगा।
आप जब प्रोफेशनल लाइफ में हैं तो आपके मतलब अब कैसा होता है, आठ घंटे या बारह घंटे की जो भी शिफ्ट होती है वहाँ पर सारी चीज़ें आपके फेवरेबल नहीं होंगी, हर मोमेंट आपके लिए अच्छा नहीं होगा। वहाँ पर आपको अच्छी बातें सुनने को मिलेंगी और बुरी बातें भी सुनने मिलेंगी। तो वहाँ का जो आप बर्डन है वो अपने घर पर मत लाइए, उससे आपका पर्सनल लाइफ भी डिस्टर्ब हो जाएगा। तो ये अगर आप बैलेंस कर पा रहे हैं, मूड चेंज कर पा रहे हैं, तो इसी को बोलते हैं मूड चेंजिंग स्किल। और इसका सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप लोगों को माफ़ करना सीखें। अब कुछ अपवाद भी है, जैसे किसी की डेथ हो गई, ऐसा कोई प्रिय हमको था, हमारे हमारा कोई फ्रेंड हो सकता है, हमारे फैमिली का कोई मेंबर वगैरह हो सकता है, तो उसका तनाव समझ सकते हैं हम। तो उस समय तो हमको छुट्टी वगैरह मिल जाती है, तो हम हमको ज़्यादा टाइम मिल जाता है कि अपने मूड को अच्छा कर सके। तो ये एक अपवाद चीज़ है। तो आप सबसे अच्छा चीज़ यही है कि अपने मूड को बदलना सीखें, और मूड को बदलने का सबसे बेहतर तरीका यही है कि आप लोगों को माफ़ करना सीखें। चलना यार, होता है, कोई बात नहीं, चलेगा। ऐसी अगर आप मन में धारणा वगैरह रखते हैं तो आप ये स्किल डेवलप कर पाएंगे। आप माफ़ नहीं कर पाएंगे तब तक ये स्किल अपने डेवलप नहीं पाएंगे। तो लोगों को माफ़ करना सीखिए, इसको बोलते हैं मूड चेंजिंग स्किल। तो आप अगर ये कर पा रहे हैं तो आप अपने पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ दोनों में भी अच्छा जीवन जी पाएंगे, बेहतर ज़िंदगी को जी पाएंगे। आप देखेंगे आप पर्सनल लाइफ में बहुत अच्छे होंगे और आप प्रोफेशनल लाइफ में भी बहुत ज़्यादा अच्छे परफॉर्म करेंगे, तो जिससे आपका लाइफ बहुत बढ़िया हो जाएगा। तो ये रिसेप्शन पर आप देखेंगे तो आपको मूड अगर चेंज करना आ गया तो मैं दूसरे टॉपिक पर जाऊँ। दूसरा जो स्किल है वो है डायरेक्ट इनडायरेक्ट कम्युनिकेशन। एक रिसेप्शन पे आप देखेंगे तो आपको दो तरह के कम्युनिकेशन करने पड़ते हैं। डायरेक्ट का मतलब क्या है, फेस टू फेस कम्युनिकेशन, और इनडायरेक्ट का मतलब है टेलीफोनिक कन्वर्सेशन या फिर आरटी पर आप बात कर रहे हैं तो उसको भी इनडायरेक्ट कम्युनिकेशन ही बोलते हैं। मोबाइल वगैरह भी बात कर रहे हैं तो उसको भी, मतलब किसी माध्यम से दूर वाले व्यक्ति से आप बात कर रहे हैं तो उसको बोलते हैं इनडायरेक्ट कम्युनिकेशन। तो ये कम्युनिकेशन पर भी आपको काम करना होगा। अब डायरेक्ट कम्युनिकेशन पे आप रिसेप्शन पे है तो आपके पास विजिटर आएंगे, तो विजिटर से आप हमेशा आप क्या करिए, अपने चेहरे पर स्माइल रखिए, अच्छी सी एक मंद मुस्कान रखिए जिसको देखकर लोगों को ज़रा अच्छा फील हो। अब कोई व्यक्ति फ्रस्ट्रेटेड वगैरह आया है और उससे आप भी फ्रस्ट्रेशन के मूड में रहेंगे, आपका फेस देख लेगा तो उसको लगेगा कि क्या हो गया मेरे साथ, कितना बुरा दिन मेरा आज है। तो अगर आप अपना फेस अच्छा रखते हैं, अपना बिहेवियर पोलाइट रखते हैं कम्युनिकेशन वगैरह में, तो बहुत अच्छा आप सामने वाले को एक्सपीरियंस करा पाएंगे। और वही आपका जॉब ही है, बेटर एक्सपीरियंस कराना है आपको, यही आपका जॉब है। तो डायरेक्ट कम्युनिकेशन का एग्जांपल लेते हैं तो उसका सबसे बढ़िया एग्जांपल है विजिटर मैनेजमेंट। आप as a receptionist visitor management करते ही हैं। विजिटर मैनेजमेंट अब विजिटर आपके पास आएगा, आपको करेंगे विश करेंगे, उसको विश करेंगे तो वो स्माइल वाला विश होना चाहिए। ऐसा स्माइल नहीं होना चाहिए कि लगे उसको देख के आप हंस रहे हैं, ऐसा भी स्माइल नहीं। तो आप इसको भी बैलेंस करना है, ये भी एक स्किल है, इसको बैलेंस करिए आप बढ़िया से। रिस्पेक्टफुल स्माइल होना चाहिए, मतलब उसके आने से हमको खुशी हुई है, उसके आने से हमको खुशी हुई, वो वाला स्माइल दिखाना। जैसे आपके घर पे कोई परिवार वगैरह आ जाता है ना, फैमिली बाहर से आ जाती है आपकी, आपके रिश्तेदार वगैरह आते हैं, आपकी बहन आपके भाई दूर वाले जो आप मिलने के लिए आ जाते हैं, तब आपके चेहरे पे स्माइल होती है ना, वैसी स्माइल वैसा जॉय आपके चेहरे पर होना चाहिए, तो आप बहुत बढ़िया परफॉर्म कर पाएंगे। तो आप विश कीजिए, कैसे करेंगे? जॉयफुल होना चाहिए, वो एनर्जेटिक होना चाहिए। तो पहले विश किया उसको, ठीक है। विश करने के बाद क्या करेंगे, उससे हम कुछ सवाल करेंगे। सबसे पहला आप क्या कहेंगे, सर मैं आपकी किस तरह से सहायता कर सकता हूँ? तो वो खुद ही बताएगा कि मेरा नाम, उसका जो भी नाम होगा वो अपना नाम बताएगा, ठीक है, वो कहाँ से आया है, ठीक है, ठीक है। उसके बाद क्या वो बताएगा कि उसको किससे मिलना है, ठीक है, फिर उसको क्या काम है। ये चार चीजें वो आपको अपने आप बताएगा। अगर नहीं बता रहे हैं तो आप उससे पूछना है चार चीजें, सर आपका नाम क्या है, आप कहाँ से आए हैं, आपको किससे मिलना है और क्या काम है। ये चार चीजें आप उससे पूछिए। उसके बाद अब ये आया है तो किसी से मिलेगा भी जरूर। मान लीजिए उसको परचेस में किसी से, सेल्स में किसी से, या फिर मार्केटिंग में किसी से मिलना है, ठीक है। तो अभी आपका काम क्या, आपने ये चार नॉलेज उसका ले लिया है, उसको आप बैठने को बोलिए, सर आप बैठिए। अब इस टाइम बैठने के टाइम उसको आप पूछ सकते हैं कि आप सर पानी वगैरह कुछ लेंगे। अब मौसम देखिए कैसा होता है कि मान लीजिए अब गर्मी का समय है तो बाहर से कोई व्यक्ति आएगा तो उसको थोड़ा सा प्यास वगैरह लगता है। अगर नहीं भी लगता है तो हम घर में क्या करते हैं, जब कोई आता है तो हम चाय पानी पूछते हैं ना, भले वो बाहर से खा पी कर आया है। तो ये एक संस्कृति है हमारी, कॉर्पोरेट में भी चलती है। तो आपको उसको जैसे आपके घर में आप ट्रीट करते हैं, चाय पानी वगैरह के लिए उनको पूछना ही पूछना है, ठीक है। उस दौरान आप जैसे वो चाय पानी पीने में बिजी हो गया, तब तक आप ये कंफर्मेशन ले लीजिए, उससे बात कर लीजिए। अब वो जैसा इंस्ट्रक्शन दे सामने वाला, अब वो इंस्ट्रक्शन दे सकता है कि उनको बैठने के लिए बोलिए मैं मीटिंग में हूँ, मैं एक घंटे दो घंटे में आता हूँ। तो आपको सेम मैसेज फॉरवर्ड कर, सर आप बैठिए जरा, सर आ रहे हैं, एक दो घंटे लगेंगे, वो मीटिंग में बिजी हैं। या फिर वो आपको बोल सकते हैं कि आप डायरेक्टली भेज दो। तो अब आपको जब भेज दो बोला तो आपको वहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड या हाउसकीपिंग का बंदा उसकी मदद से स्कॉट करवाना है उस बंदे को। अब प्रीमाइसिस काफ़ी बड़ा हो सकता है भाई साहब, तो अगर वो भटकते रह जाएगा तो ये एक तो आप अगर प्रीमाइसिस छोटा है तो उसको आप गाइड कर दीजिए, सर वो फर्स्ट लिफ्ट लीजिए, आगे से लेफ्ट ले लीजिए, फर्स्ट कैबिन सर का है, ठीक है। या फिर आप उसको हाउसकीपिंग या फिर किसी एक सिक्योरिटी गार्ड की सहायता से उसको बोलिए सर, सर को जरा सर के पास छोड़ दे, ये काफ़ी बेस्ट होगा। आप स्क्वाट वगैरह करेंगे तो उसको कोई दिक्कत वगैरह नहीं आएगी। तो स्क्वाट करना ही सबसे बेहतर है। अगर ये चीज़ें आपके पास अवेलेबल है, फैसिलिटी अवेलेबल है, तो क्या कीजिए, आप उसको स्कॉट करवा दीजिए, जिससे आपका इंप्रेशन काफ़ी अच्छा पड़ेगा। तो ये चीज़ें आप एक विजिटर मैनेजमेंट में कर सकते हैं। डायरेक्ट कम्युनिकेशन में एक एग्जांपल मैं आपको दे रहा हूँ, तो आप ये विजिटर मैनेजमेंट में कर सकते हैं। तो इस तरह का आप जब ये रवैया अपनाएंगे तो काफ़ी बढ़िया आपका ड्यूटी वगैरह जाएगा। अब इनडायरेक्ट कम्युनिकेशन स्किल जरा देखिए। इनडायरेक्ट स्किल मतलब होता है टेलीफोनिक कन्वर्सेशन, मतलब आपको टेलीफोन पर बात करनी होगी। अब मान लीजिए आप ऐसे ऑफिस में काम करते हैं, आप किसी भी ऑफिस में काम करें तो वहाँ पर जो एम्प्लॉय बैठे हैं उनके लिए कॉल आएगा। अब मान लीजिए परचेस वालों के लिए अक्सर कॉल आता है, आप देखेंगे, क्योंकि वो कंपनी जो परचेस करती है वो बाहर लोगों से करती है, तो उससे जुड़े वेंडर वगैरह आपको कॉल करेंगे रिसेप्शन पे, क्योंकि बोर्ड लाइन नंबर ही वहाँ पर अवेलेबल होता है, तो आपका कॉल आएगा। तो उस समय आपको ध्यान देना है कि आप बहुत बढ़िया से बात करें, क्योंकि आप वहां पर कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर है। आपका बिहेवियर जैसा होगा ना वैसा कंपनी का बिहेवियर माना जाएगा। एक प्राइवेट बैंक को देखिए आप और एक गवर्नमेंट बैंक को देखिए, आप देखेंगे तो गवर्नमेंट बैंक का जो सर्विस है काफ़ी पुअर माना जाता है और प्राइवेट बैंक का जो सर्विस है बहुत अच्छा माना जाता है। अब बैंक खराब है क्या, प्राइवेट बैंक में क्या जहर वगैरह लगा हुआ? नहीं, वहाँ के एम्प्लॉय एम्प्लॉय का प्राइवेट में देखिए आप बहुत केयर वगैरह से बात करते हैं, लेकिन गवर्नमेंट में ऐसा नहीं होता। वो लोग तो मतलब ऐसे रखते हैं कि उनको कस्टमर की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कस्टमर आए ना रहे उनको तो पगार आने वाला है, ऐसी उनकी मेंटेलिटी होती है। तो ऐसी मेंटेलिटी आपको नहीं रखनी है, मतलब आपका बिजनेस आने वाला है, आप बढ़ेंगे, तो इस हिसाब से आप बात कीजिए उससे, कस्टमर से जब आप टेलीफोन पे बात कर रहे हो। तो वहाँ पर भी आपको चार ही चीज़ें बात करनी है। सर आपका नाम क्या है, आप कहाँ से कॉल कर रहे हैं, आपको किससे बात करनी है और क्या काम है। अब किससे मिलना की जगह सिर्फ किससे बात करने वाली हो जाएगी। तो ठीक है, ये चार इन्फॉर्मेशन आप वहाँ पे ले लीजिए, ठीक है। अगर वो पर्सन अवेलेबल है, ठीक है, पर्सन अवेलेबल है तो उससे कंफर्मेशन लीजिए, टेलीफोनिक कंफर्मेशन, सर आपके लिए कॉल आया हुआ है तो आपके लिए ये पर्सन यहाँ यहाँ से कॉल कर रहे हैं, क्या आप बात करना चाहेंगे? अगर वो हाँ बोलेगा तो ट्रांसफ़र कर दीजिए कॉल, अगर नहीं बोलेगा तो फिर मत कीजिए। अब मान लीजिए वो कह रहा है मुझे बात नहीं करनी है, तो आपको डायरेक्टली ऐसा नहीं बोलना कि वो बोल रहे हैं कि मुझे आपसे बात नहीं करनी है। आपको वहाँ पर थोड़ा सा पोलाइटली बोलना है, सर अभी वो अवेलेबल नहीं है, जैसे ही आएंगे मैं आपका मैसेज पास कर दूंगी, कुछ इंपॉर्टेंट मैसेज है, ऐसा मैसेज वगैरह कुछ रहेगा तो लिख लीजिए और हो सके तो उनको पास कर दीजिए, और नहीं करेंगे तो भी चलेगा क्योंकि सामने से रिफ्यूज कर चुका है, मना कर चुका है, मुझसे उसे बात नहीं करनी है। ऐसे हो सकता है कि कोई वेंडर किसी से मिलने के लिए आ सकता है। अब मान लीजिए कोई कंपनी है जो जूस वगैरह बेचती है, अब जूस वगैरह को टेट्रा पैक वगैरह लगता है, तो टेट्रा पैक वाले बहुत सारे वेंडर आएंगे उससे मिलने के लिए परचेस वालों से। तो अभी क्या होगा, अभी परचेस वाले मतलब होता है क्या होता है कि वो मना करेंगे कि मुझे ज़रूरत नहीं है। तो ऐसे समय अगर वही वेंडर वगैरह आपके आ जाता है तो ऐसा नहीं कि नहीं नहीं हमको ज़रूरत नहीं है। आप क्या कीजिए, सर आप अपना कार्ड मुझको दे दीजिए, मैं सर को दे दूंगा, सर अभी अवेलेबल नहीं है। ये भी बहुत बढ़िया था। तो क्या होगा, वो जो वेंडर आया है मिलने के लिए आपके परचेस वाले से, आप जब इस तरह से बात करेंगे तो उसको बहुत बढ़िया लगेगा, और वही तो आपका काम है, अच्छा एक्सपीरियंस करवाना।
है ना। तो इस तरह से आप direct indirect communication skill develop करेंगे, जो कि पोलाइट होना चाहिए, एक हेल्पफुल मतलब होना चाहिए कि आप मदद कर रहे हैं, ऐसा होना चाहिए। आप पूछताछ वगैरह करेंगे तो उसको ऐसा नहीं लगना चाहिए कि यार ये तो क्या इतना मगजमारी कर रहा है मेरे साथ में। तो ये कब लगेगा उसको, जब आपके बिहेवियर में ऐसा लगेगा केयर कर रहा है, परवाह कर रहा है, तो ये चीज़ें हो पाएंगी। तो आपको बात करते समय केयर करनी है। तीसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है टेबल मैनेजमेंट। आपका इर्द गिर्द जितने भी टेबल वगैरह है ना, वो अच्छे से मैनेज होना चाहिए। टेबल मैनेजमेंट का क्या मतलब है? मतलब टेबल पर जितने भी वस्तुएं रखी हैं, जितनी चीज़ें रखी हैं, वो सही जगह पे होनी चाहिए। अब आपके टेबल पर क्या क्या हो सकता है आप ध्यान दीजिए। रजिस्टर होगा, ठीक है, फिर पेन होगा, फिर मार्कर होगा, हाईलाइटर वगैरह होगा, फाइल होगी, फिर क्या बोलते हैं ये फाइल होगी, बहुत सारे बॉक्स फाइल वगैरह होती है, ये चीज़ें होंगी। फिर आपके पास मेडिकल किट होगा, फर्स्ट एड बॉक्स होगा, टेलीफोन वगैरह होगा, ये सारी चीज़ें आपकी टेबल। तो ये सारी चीज़ें अस्त व्यस्त नहीं होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें मतलब ईजी एक्सेसिबल होना चाहिए। मतलब अब टेलीफोन यहाँ पे होना चाहिए तो यहाँ पे किसी ने रख के चला गया है तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो आप जिस हाथ का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं उस हाथ के इस्तेमाल के हिसाब से चीज़ें आपके इर्द गिर्द होनी चाहिए। और टेबल हमेशा क्लीन रखें, क्योंकि वो कैसा होता है कि आज जैसे आप अपना फेस अच्छे से मेकअप वगैरह करते हैं ना, वैसा पाउडर वगैरह लगाते हैं, कितना अच्छा लगता है, तो ये आपके फेस को देखकर किसी को अच्छा महसूस हो सकता है। तो वैसे अगर टेबल आप जितना अच्छा क्लियर रखेंगे ना, उतना आपका जो काम है बड़ा आसान हो जाएगा। अब मान लीजिए देखिए आपको कोई नंबर लिखना है, आपका नोट पैड आपने नीचे फेंका हुआ है, तो आप क्या करना है, नोट पैड नीचे उठाना, ढूंढना वगैरह मगजमारी करना पड़ेगा, फिर आप जब कहीं लिखेंगे तो इससे क्या होगा, आपका जो सामने कन्वर्सेशन है वो डिले हो जाएगा, अच्छे से बातें वगैरह नहीं हो पाएंगे, आप नोट नहीं कर पाएंगे उन चीज़ों को। तो आपको ध्यान देना है कि सारी चीज़ें एकदम जगह पे हो। ये सबसे बहुत इंपॉर्टेंट जो है कि टेबल हमेशा नीट एंड क्लीन और सारी चीज़ें उसकी जगह पे होनी चाहिए। अब चौथा पॉइंट जो है वो है रजिस्टर मैनेजमेंट। एक रिसेप्शन पर रजिस्टर बहुत ज़रूरी चीज़ होती है, उसको मैनेज करना बहुत। अब रजिस्टर को देखिए कैसे मैनेज करते हैं। मान लीजिए आपके पास 10 रजिस्टर है तो 10 रजिस्टर की लिस्ट बना लीजिए, ठीक है, कि नंबर वन पर, नंबर टू पर, नंबर थ्री पर कौन कौन सा रजिस्टर होगा। तो आप जब रजिस्टर को रखेंगे ना तो उसी नंबर के लिस्टिंग के हिसाब से रखिए, तो आपको समझ में आ जाएगा कुछ दिनों में कि भाई ये आपको लिस्ट, तो आपको लिस्ट देखकर समझ में आ जाएगा कि कौन से नंबर पर कौन सा रजिस्टर्ड है, ठीक है। मान लीजिए आपको कोई मेडिसिन का रजिस्टर निकालना है, तो आपको मालूम है कि जो रजिस्टर है वो छः नंबर पर रखा हुआ है, तो आप पांच रजिस्टर लीजिए, फटाक से निकाल दीजिए। तो ये सीक्वेंसिंग आप मैनेज रखेंगे ना, तो लिस्टिंग करके रखेंगे ना, तो आप रजिस्टर मैनेज करना बड़ा आसान हो जाएगा। दूसरा, आप टाइम वाइज रजिस्टर रख सकते हैं। अब देखिए कुछ रजिस्टर होते हैं ना बार बार काम आते हैं, ठीक है, तो जैसे कि हो गया अटेंडेंस रजिस्टर, ये आपका मॉर्निंग और इवनिंग दोनों में काम आता है। अब फर्स्ट शिफ्ट के लोग जब आएंगे वो सेकंड शिफ्ट में जाएंगे तब ये काम आएगा। तो आप सारे जितने रजिस्टर अटेंडेंस रजिस्टर है ना, इस समय जब लोग आना शुरू करेंगे तब आप उसको ऊपर रखिए।
जब जाना शुरू करेंगे तब आप ऊपर रखिए। तो आपको बार बार डिस्ट्रैक्शन में आप तो आपको बार बार परेशान नहीं होना पड़ेगा, आपको रजिस्टर निकालना नहीं पड़ेगा। तो इस समय इन चार रजिस्टर को या फिर पांच जितने भी रजिस्टर हैं आपके, जितने डिपार्टमेंट आपके पास है, तो उन सारे रजिस्टर को क्या कीजिए, आप सीक्वेंस में लगा के रखिए ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं आए और उनको टाइम वाइज मैनेज करते रहिए। अब रजिस्टर को अच्छे से मैनेज करने के लिए कुछ बातें आप ध्यान रखिए। सबसे पहला उस पर कवर बढ़िया लगा होना चाहिए और वो किस काम का रजिस्टर, जैसे विजिटर रजिस्टर है, ठीक है, या फिर अटेंडेंस रजिस्टर है, तो उस पर लेबल बढ़िया से कंप्यूटराइज्ड लेबल लगा, एक प्रिंट आउट निकाल लीजिए और उसको लेबल के रखिए, ठीक है। फिर आप जब उसको हैंडलिंग वगैरह करते हैं ना, तो उसके हैंडलिंग पर भी ध्यान दीजिए, ऐसे फेंकिए वगैरह मत, तो उससे कवर वगैरह फट जाते हैं, पेज फट जाते हैं, बाद में फिर वो पूरा पेज ही कवर से अलग हो जाता है। तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। अगर कवर फट गया है तो उसको चेंज करते रहिए टाइम टाइम पर, ठीक है। और हमेशा जो आप लाइन वगैरह ड्रॉ करते हैं, उसको लाइन ड्रॉ होता है ना, वो प्रॉपर करके रखिए हमेशा। ऐसा नहीं कि विजिटर आएगा तब आप लाइन ड्रॉ करने बैठेंगे। तो ये चीज़ें आप रजिस्टर के साथ मैनेज रखिए। जितना आपका रजिस्टर बढ़िया होगा ना, उतना आपका काम भी बढ़िया हो जाएगा। और इससे ही, इन चीज़ों से ही आपके परफॉर्मेंस को नापा जाता है कि आप कितना बढ़िया काम कर रहे हैं। आपका रजिस्टर अस्त व्यस्त रहेगा तो कोई भी देखकर यही कहेगा कि भाई इनको विजिटर में या तो इनको रिसेप्शन का जॉब वगैरह नहीं पता है, तो आपके लिए ऐसा बैड comment वगैरह हो सकता है सिर्फ आपकी एक छोटी सी गलती की वजह से। तो आप कवर अच्छा रखिए, लेबल लगा के रखिए, लाइन वगैरह ड्रॉ करके रखिए, ठीक है। फिर उसको टाइम वाइज मैनेज कीजिए, लिस्ट वाइज मैनेज कीजिए। ऐसे आप एक रजिस्टर को मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद पांचवा पॉइंट है assistant to all. Assistant to all का क्या मतलब, एक रिसेप्शन पे आप देखेंगे ना तो सभी लोग ऑर्डर ही देते हैं वहां पर, आपका कोई वहां पर सुनने के लिए नहीं आते, आपसे ऑर्डर देता ही है। अब विजिटर आएगा तो वो क्या बताएगा कि मुझे उससे मिलना है, ये भी ऑर्डर हो गया, ठीक है। फिर आपको अंदर डिपार्टमेंट से कॉल आ सकता है कि यहाँ की एसी कम कर दो, लो करने के लिए बोलो, तो ये भी आपका ऑर्डर हो गया, ठीक है। आपका सुपरवाइजर आएंगे, आ, वो क्या बोलेंगे, सेकंड के सुपरवाइजर को बोल देना ये काम करने के लिए, ये गार्ड को कॉल करके ये बताओ। तो यहाँ पर आपको ज़्यादातर क्या करना है, ऑर्डर ही रिसीव करना है और आपको सीधे पास ऑन करनी है। तो यहाँ पे आप एज ए सबके असिस्टेंट काम करेंगे, चाहे वो वेंडर हो, चाहे विजिटर हो, चाहे आपके इनसाइडर हो, कोई भी आपका कंपनी का व्यक्ति ही क्यों ना हो, तो आपको यहाँ पे एज ए असिस्टेंट काम करना है, उनका मालिक बन के काम नहीं करना है। आपको ध्यान रखना है, आपको असिस्टेंट की, आपको मददगार की जो भावना है, जो भाव है, उसको बनाए रखना है और सबको उसी तरह से आपको मदद करनी है। यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको क्या है, असिस्टेंट टू ऑल, ये स्किल डेवलप करना है। आपको थोड़ा सा इन्फीरियर रखना है, सुपीरियर बनने की कोशिश वगैरह नहीं करनी है। इन्फीरियर से मतलब ये नहीं कि निजता का भाव रखें आप। कैसा भाव रखेंगे, बहुत बड़ी एक हेल्प, मददगार का भाव रखेंगे। आपको सबकी मदद करनी है, आपकी कंपनी, आपकी कंपनी के लोगों से जुड़े लोगों की कंपनी और आपकी टीम की सबकी मदद आपको यहाँ पर करनी है। आपको सबके सबके साथ यहाँ पर कोऑर्डिनेशन वगैरह बना के रखना है, सबसे अच्छा मेल जोल, समन्वय, तालमेल बना कर रखना है, तभी आप काम कर पाएंगे। इसको बोलते हैं असिस्टेंट टू ऑल स्किल। छठवां है मीटिंग रूम मैनेजमेंट। तो मीटिंग रूम मैनेजमेंट क्या मतलब है, एक कंपनी में क्या होता है कि वहाँ पर बहुत सारे मीटिंग हो, रूम होते हैं। अभी मीटिंग रूम क्यों होते हैं कि अलग अलग डिपार्टमेंट के लोगों से अलग लोग मिलने आते हैं। अब अंदरूनी कई बार क्या होती है, मीटिंग वगैरह हो जाती है, तो उसके लिए वर्क स्पेस में मीटिंग नहीं रखी जाती है, अलग से एक मीटिंग रूम बनाया जाता है। बहुत सारे मीटिंग रूम होते हैं, आठ से दस मीटिंग रूम हो सकते हैं, तो वहाँ पर लोग बैठकर मीटिंग करते हैं। तो कौन सा मीटिंग रूम बिजी है, कौन सा मीटिंग रूम खाली है, इसका ध्यान आपको रखना है, आपको जानकारी होनी चाहिए। मान लीजिए आपको कॉल आया कि मुझे ये मीटिंग रूम चाहिए, तो आपको ये जानकारी होनी चाहिए, आप अपडेटेड होनी चाहिए आप कि ये मीटिंग रूम इतने से इतने समय के लिए बिजी है। तो आप इंस्टेंटली उनको रिप्लाई कर सकते हैं, सर कि ये रूम मीटिंग रूम बिजी है, मैं आपके लिए दूसरा वाला बुक कर दूं क्या। तो ये क्यों हो पा रहा है? क्योंकि आपको जानकारी है, तो आपके यहाँ पर मीटिंग रूम वगैरह के क्या हालचाल है, क्या वहाँ पर गतिविधि वगैरह चल रही है, आपको इसकी जानकारी होना चाहिए। तो ये छः स्किल अगर आप अपने पास रखते हैं तो आप बहुत बढ़िया रिसेप्शन मैनेजमेंट कर पाएंगे और आपकी reception ki duty सबसे बेस्ट जाने वाली है। अब एक बोनस टिप जरा मैं आपको जाते जाते दे दूं तो सब फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर जो स्किल्स मैंने बताए हैं, इस स्किल में लगातार अपडेट हो सकता है। अब जैसे कम्युनिकेशन स्किल में क्या हो सकता है कि आप कम शब्दों में अपनी बात रखने का अभ्यास करें, ठीक है। अब इस ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप कम शब्दों में बड़ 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 करने से कोई मतलब नहीं होता है। तो आप कम्युनिकेशन स्किल में एक चीज़ आप कर सकते हैं कि अपने आप को ऐसा डेवलप करें कि आप बहुत कम शब्दों में अपनी बात को सामने वाले के सामने रख पाएँ। दूसरा है टेक्निकल वगैरह जो है चीज़ें हैं उन पर आप अपने आप को डेली अपग्रेड करते रहें। मतलब कोई चीज़ काम आपको जब रेगुलर करना है तो वो कम समय में कैसे हो सकता है, इस चीज़ की ज़रा आप हमेशा खोज पड़ताल करते रहें और इसको अपडेट करते रहें अपने चीज़ें। तो ये बोनस टिप था आज का इस वीडियो से जुड़ा आपके लिए। तो ये चीज़ अगर आप, आप करते हैं तो आप बहुत आगे जाएंगे और ज़रूरी नहीं आप रिसेप्शन पे हैं तो आप रिसेप्शन पे रह जाएंगे, अपना एजुकेशन वगैरह आप अपडेट करते रहिए। देखिए एक बात आपने कभी ध्यान दी है क्या, सरकार ने पढ़ने के लिए कोई उम्र वगैरह नहीं दी है आपको। आप कोर्सेज वगैरह देखेंगे तो कोर्सेज वगैरह में आपको देखेंगे ना तो हर कोर्स के लिए एक एज लिमिट होती है, लेकिन पढ़ने के लिए दुनिया में किसी भी संस्थान में कोई भी एज लिमिट नहीं दी गई है। आप 50 साल की उम्र में भी पढ़ने जा सकते हैं, आप 60 साल की उम्र में भी पढ़ने जा सकते हैं। तो कभी ये दिमाग में मत लाइएगा कि अब बहुत देर हो गया, अब क्या पढ़ना। फ्रेंड्स, लाइफ में अगर आपने सीखना बंद कर दिया ना, लर्निंग बंद कर दिया, तो आपका अर्निंग हमेशा के लिए बंद हो जाएगा, ठीक है। तो आप हमेशा अपने आप को लर्निंग मोड पे रखिए, सीखने वाला दिमाग रखिए। जैसे बच्चे हमेशा उत्सुक रहते हैं ना चीज़ों को जानने के लिए, वैसी उत्सुकता आप लाइए ताकि आप बेहतर बन सके। फ्रेंड्स, मैं सब जानता हूँ, ये भावना कभी होनी नहीं चाहिए। मैं कुछ नहीं जानता, मुझे बहुत कुछ सीखना है, ऐसी भावना के साथ हमेशा आप काम करें और देखेंगे आप हमेशा कि क्या होगा, आपका दिन ब दिन तरक्की होते जाएगा और लोग जहाँ पे तो वहीं रह जाएंगे और आप उनसे बहुत आगे निकल जाएंगे। तो एजुकेशन वगैरह हमेशा आप अपडेट करते रहिए। मान लीजिए आप किसी वजह से बारहवीं पास नहीं कर पाए हैं, ठीक है, तो आप बारहवीं पास कीजिए, प्राइवेट एग्जाम दीजिए, ग्रेजुएशन कीजिए और अपने काम आप जैसे रिसेप्शन से आप कहाँ से जा, जा सकते हैं, आप जा सकते हैं एडमिन में, क्योंकि आपको वहाँ का जो प्रीमाइसेस है उसकी काफ़ी अच्छी जानकारी हो चुकी है। तो आप यहाँ से रिसेप्शन से उठ के एडमिन में जा सकते हैं। आप एजुकेशन थोड़ा और अच्छा कर लेंगे तो आप एचआर में जा सकते हैं। अब आपका देखिए बेस बहुत ज़्यादा मजबूत है क्योंकि आपको बात करने का तरीका बहुत अच्छा आ गया है, तो एडमिनिस्ट्रेशन में, एचआर में आप बहुत ज़्यादा अच्छा कर पाएंगे और बहुत हायर पोस्ट पे आप जा सकते हैं। आप वाइस प्रेसिडेंट की पोस्ट पर भी जा सकते हैं। लेकिन चीज़ें कब होंगी? जब आप अपने आप को एजुकेट करेंगे। तो इसीलिए टेक्निकल और कम्युनिकेशन और educational चीज़ें आप समय समय पर अपडेट करते रहिए तो आप बहुत बेहतर कर पाएंगे अपनी लाइफ में। मुझे उम्मीद है आपको आज का वीडियो पसंद आया है। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को हिट कर ले, इसी तरह की वंडरफुल और अमेजिंग वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।